इस वीडियो में ccs university की फ़िलहाल की क्या कुछ update है उनके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले जो update है वो ये है कि nep के अंतर्गत, मतलब न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंदर जो बच्चे माइनर और जो vocational subject थे वो छांट रहे थे, बहुत से बच्चों ने गलत वो छांट दिए हैं, जिसकी वजह से उन्हें यूनिवर्सिटी जाना पड़ा है सही करने के लिए। उन्होंने अभी कॉलेज को एक नोटिस डाल दिया है कि अगर किसी बच्चे का कोई गलत है ये चीज़ तो उसको यूनिवर्सिटी ना भेजें, वो वहीं से कर दें। उन्होंने उन्हें ऑप्शन दे दिया है सही करने का, मतलब कॉलेज वाले उस चीज़ को खुद से सही कर सकते हैं। अगर किसी बच्चे ने मान के चलो डालना कंप्यूटर का था और डाल दिया योगा दूसरी क्लास को देख के, तो उसको कॉलेज वाले खुद से कर देंगे, उसको लेके आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा एक और update थी, हमने सारी चीज़ें लिखी थी हाथ से, लेकिन हमने सोचा था कि जब इसका कोई निर्णय कंक्लूजन आ जाएगा हम तब इस पर वीडियो डालेंगे, लेकिन अभी जब वीडियो डाल ही रहे हैं तो थोड़ा सा इसको भी इसमें शामिल कर लेते हैं। तो बात कुछ ऐसी थी, इसे वर्ड टू वर्ड पढ़ के बता रहे हैं क्योंकि ये जिस तरीके का मैटर है हमने सोचा, इसे कई बार हमने पढ़ा कि इसमें से मेन मेन चीज़ें बताएंगे, लेकिन सारी ही मेन है, बीच में कुछ लाइन गायब हैं, मतलब कुछ लाइन ऐसी हैं जो रिपीट है वो हम हटा देंगे। तो हम इसमें बताएं तो कोरोना के कारण पिछले साल बहुत से छात्र छात्राओं की परीक्षाएं नहीं कराई गई थी। ऐसे छात्र छात्राओं को प्रमोट कर दिया गया था। छात्रों की मांग थी कि भाई जब परीक्षा नहीं हुई है तो हम फीस किस बात की दें, अगर फर्स्ट ईयर में हम प्रमोट हो गए हैं तो सेकंड ईयर में हम फीस क्यों दें। तो विश्वविद्यालय ने बच्चों को बोला कि भाई एक काम करना, जब आप सेकंड ईयर की फीस दोगे तो हम उसमें ही फीस का एडजस्टमेंट हम कर देंगे। परीक्षा फॉर्म भरे जाने शुरू हो गए, लेकिन विश्वविद्यालय प्रशासन ने उस निर्णय को जो उन्होंने बोला था कि हम एडजस्टमेंट कर देंगे वो नहीं करा। सभी बच्चों की फीस जो थी जितनी सबकी आ रही है वैसे ही आ रही थी। अब बोलने पे ये बोल रहे हैं, जब हम बोल रहे हैं कि फीस को samayojit करो मतलब एडजस्टमेंट करो, तो वो बोल रहे हैं कि ऐसा करेंगे तो विश्वविद्यालयों को घाटा हो जाएगा। वहीं पूरे मामले में छात्रों ने अब आंदोलन करने की चेतावनी दे दी है। छात्र नेता का कहना है कि विश्वविद्यालय अपने निर्णय से मुकर रहा है, विश्वविद्यालय प्रशासन छात्रों को गुमराह कर रहा है। ऐसे में विश्वविद्यालय अपना रुख स्पष्ट करें अथवा छात्र आंदोलन पे कंटिन्यू रहेंगे। अन्य छात्र संघ ने कुलपति को ज्ञापन देकर कहा कि प्राइवेट परीक्षा में भी परीक्षा शुल्क समायोजन कराएं, अन्यथा छात्र सड़कों पर आने के लिए मजबूर हो जाएंगे। विश्वविद्यालय प्रशासन द्वारा इसको लेकर कोई निर्णय नहीं लिया जाने से पोर्टल पर सारे फॉर्म अभी नहीं ओपन करे गए हैं, जो कि धीरे धीरे ओपन हो रहे हैं। ये अमर उजाला पाँच मार्च की update है। इसके नीचे दैनिक जागरण पाँच मार्च की update है, इसमें उन्होंने बोल बताया है, हम आपको यहाँ से दिखाते हैं।
लेकिन अब विश्वविद्यालय ने निर्णय किया है कि जिन छात्रों ने एक या दो पेपर भी दिया था, अगर आपने एक या दो पेपर भी दिया था और उसके बाद प्रमोट करे गए हैं तो उनका भी जो फीस शुल्क है वो samayojit नहीं की जाएगी, उन्हें कोई छूट नहीं मिलेगी और द्वितीय वर्ष का परीक्षा शुल्क भी जमा करना होगा। विश्वविद्यालय प्रेस प्रवक्ता मितेंद्र के अनुसार परीक्षा शुल्क में केवल उन्हीं रेगुलर छात्रों को छूट मिलेगी जिन्होंने पिछले साल प्रथम वर्ष में एक भी पेपर नहीं दिया था। ये दैनिक जागरण है। इसके अलावा अगर हम सैटरडे की बात करें, मतलब सैटरडे में जो कुछ हुआ था वो संडे के पेपर में था, उसके लिए ये लिखा हुआ था अखबार में कि ccs university में परीक्षा शुल्क का समायोजन नहीं किए जाने पर शनिवार को वित्त ने वित्त नियंत्रक कार्यालय में जमकर हंगामा किया। छात्रों ने कहा कि विश्वविद्यालय अपने ही निर्णय से मुकर रहा है। अगर विश्वविद्यालय ने प्राइवेट और रेगुलर दोनों कोर्सों में शुल्क का समायोजन नहीं किया तो वे आंदोलन करने को मजबूर होंगे। विश्वविद्यालय प्रशासन ने, मतलब अभी की जो update है वो ये है कि विश्वविद्यालय प्रशासन ने जल्दी ही फाइनेंस कमेटी की बैठक बुलाकर पूरे मामले को उसमें रखने का आश्वासन दिया है। बच्चों को बोला है कि हम भाई फाइनेंस कमेटी बुलाएंगे और उसमें आपका जो है कि ये चीज़ प्रस्ताव रखेंगे कि जो बच्चे हैं वो फर्स्ट ईयर या फर्स्ट सेमेस्टर वाले जो प्रमोट किए गए थे वो जब सेकंड सी सेकंड सेमेस्टर या ईयर में आए हैं उनसे हम फीस ले रहे हैं, उसमें एडजस्टमेंट कराएं। बहुत से बच्चे हमारी, मतलब हमने बोला था कि शुरू के दो तीन दिन फॉर्म मत भरना, तो भाई आज बच्चे पूछ रहे हैं कि अब हम फॉर्म भर लेंगे, तो भाई फॉर्म भर लेना, अब कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अगर मान के चलो ये फीस का एडजस्टमेंट करते भी हैं तो एक नोटिस आ जाएगा आपके पास, हम वो नोटिस को ज़रूर से बता देंगे। और जब वो नोटिस आएगा तो आपको करना ये होगा, एक फॉर्म आएगा, वो हम उसकी जब नोटिस आ जाएगा तभी हम उस फॉर्म को डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, उसमें आप अकाउंट नंबर भर के कॉलेज में जमा करोगे। किस तरीके से फॉर्म भरा जाएगा वो भी हम सारी चीज़ें बता देंगे। होगा ये कि अगर आपने ये मैटर नहीं करता कि कैफ़े से फ़ीस कटवाई है या किसी और के अकाउंट से फ़ीस कटवाई है, कुल मिला के आपकी फ़ीस अगर चार हज़ार रुपये गई है तो और लेनी उन्हें दो हज़ार थी, क्योंकि fee adjustment दो हज़ार का इसमें हो गया है, तो दो हज़ार रुपये आपके बचते हैं। तो वो फॉर्म भरने के बाद आपको उसमें वो अकाउंट नंबर देना होगा जिसमें आप फीस को बाकी जो एक्स्ट्रा फीस चली जाएगी उसको रिफंड करा सकते हैं। ठीक है, जैसे ही कोई वो नोटिस आएगा आपको बताएंगे। nep के लिए सबसे पहले उन्होंने बोला था कि भाई अगर आपको फॉर्म में कोई भी समस्या है तो इस पर डाल सकते हो। तो अभी भी अगर आपको कोई भी फॉर्म भरने में दिक्कत होती है तो इस वेबसाइट पर डाल सकते हो, इस ईमेल आईडी पे ईमेल उन्हें कर सकते हो। इसके अलावा बच्चे जो हैं फॉर्म, कुछ बच्चे ऐसे हैं खुद से भी भरेंगे, हालांकि हम बताते हैं कि फॉर्म खुद से ना भरें, लेकिन हमसे आप पूछ सकते हो कि कैसे क्या करना है। अभी देखो यहाँ पे हमने आ, हमने स्क्रीनशॉट लिए हैं, दो स्क्रीनशॉट लिए हैं जिनमें ज़्यादा दिक्कत आ रही है। अभी इसने भाई ने फाउंडेशन कोर्स में डाला, फाउंडेशन कोर्स जब इसने सेलेक्ट किया तो तीन ऑप्शन इसको मिले।
ये वाले zero one one, zero one two, zero one three, ये मॉडल पेपर आएंगे आपके। वो लैंग्वेज आपको देखने किस लैंग्वेज का पेपर आपको देना है। कुछ बच्चे का मानना ये होता है कि संस्कृत में अगर हम पेपर लिखेंगे तो ज़्यादा नंबर मिलते हैं। कुछ बच्चे का ये है कि भाई संस्कृत हमें आती ही नहीं, हम hindi से काम चलाएं। कुछ बच्चे ये हैं कि भाई हम इंग्लिश में लिखते हैं, इंग्लिश में लेंगे। तो इनमें से तीनों में से एक, मतलब तीनों में कंटेंट एक ही होगा, एक ही चीज़ के बारे में बात होगी, लेकिन आपको सिर्फ ये देखना है कि भाई आप कौन सी लैंग्वेज में लिखोगे। तो hindi में लिखोगे तो ये वाला चूज़ कर लेना, ये कर लेना अगर इंग्लिश में करोगे, अगर hindi संस्कृत में करोगे ये करोगे। लेकिन अगर आपने ऊपर फाउंडेशन कोर्स में zero one two English priority ले ही ली है तो इनको छेड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये सब्जेक्ट सिर्फ एक बार होगा, दो बार नहीं होने का। ऐसा नहीं कि यहाँ पे आपने इंग्लिश लगा ली, यहाँ पे hindi लगा ली, नहीं। फाउंडेशन कोर्स में से एक लेना है आपको। अगर आप पहले उसे ले, ले चुके हो ऊपर तो इन्हें छेड़ने की ज़रूरत नहीं है। वैसे ही 008 के बारे में ये बोल रखा है, ये लगाओ अगर आपका क्वालिफाई नहीं है, अगर आप सेकंड ईयर का पेपर भर रहे हो, फर्स्ट ईयर में आपने ये दिया है और क्वालिफाई हो गया है आपका, आपका पास रिजल्ट आ गया है तो इसे मत लगाओ। लेकिन कुछ ऐसे बच्चे हैं जो ये सोच रहे हैं कि हमारे रिजल्ट में आ जाएगा, जैसे कि मेरे पड़ोसी के रिजल्ट में आया, हालांकि उसका रिजल्ट नहीं आया है, तो भाई आप इसे लगा देना, क्योंकि एनवायरमेंटल स्टडीज़ में पेड़ पौधों को कैसे बचाया जाए, किस तरीके से पेड़ पौधों से जो है एक जनजीवन प्रभावित होता है, किस तरीके से उनको अच्छा होता है उन पेड़ पौधे लगाना, ये सब चीज़ें आती है, कोई भी बच्चा इन्हें लिख देता है। तो इस, इस टिक करना जरूरी है, ठीक है। मतलब हमारे हिसाब से इस चीज़ को टिक कर देना, रिस्क मत लेना, ठीक है ना। तो इसको टिक कर देना। लेकिन अगर आपका ये क्वालिफाई हो गया है, आप अगर आपके पास फर्स्ट ईयर की मार्कशीट है या सेकंड ईयर की मार्कशीट है, उसमें लिखा है कि 008 में 33 नंबर से ऊपर नंबर है, क्वालिफाई हो आप, तो इसको लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसके नंबर जुड़ते नहीं है, ठीक है। ये हो गया। इसके अलावा ये वाला कुछ ऑप्शन है, बहुत से बच्चों के फॉर्म जब ओपन कर रहे हैं तो ये आ रहा है लिखा हुआ स्टूडेंट डेटा नॉट फाउंड। अगर किसी बच्चे के फॉर्म में ऐसी गड़बड़ आती है तो हमारे ग्रुप में एडमिन को, कोई से भी एडमिन को आप मैसेज कर देना, वो आपकी हेल्प कर देंगे, नहीं तो हमें आप पर्सनली मैसेज कर देना, हम आपकी हेल्प कर देंगे, ठीक है। अभी ये चीज़ आई थी, 4 तारीख का नोटिस है, ये 5 तारीख को वेबसाइट पे डाला गया था, जिसमें लिखा था कि माइनर या फिर skill डेवलपमेंट कोर्सेज, जो वोकेशनल कोर्सेज हैं उनका गलत चुनाव कर लिया गया है, ठीक है ना। तो आप क्या करोगे, कॉलेज जो है खुद से अपने आप उस चीज़ को सही करेगा, आपको कॉलेज में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर आप एक बार फॉर्म भरते हो तो कॉलेज में पूछ लोगे तो उनके लिए सुविधा रहेगी, आपके लिए सुविधा रहेगी, टेंशन वाली बात नहीं रह जाएगी, ठीक है ना। तो अगर आप फॉर्म भरोगे तो किसी टी-, किसी बच्चे से पूछने के बजाय टीचर से पूछ लें, क्योंकि क्या पता जिस बच्चे से आप पूछ रहे हो उसके फॉर्म में खुद से टीचर ने सही करा हो। तो टीचर से पूछें कि भाई माइनर तो वो बताएंगे नन करना है, माइनर तो सेलेक्ट नहीं करना आपको, लेकिन फिर भी पूछ लेना कि माइनर में क्या करना है और ये सब्जेक्ट में क्या करना है। कुछ सब्जेक्ट ऐसे आते हैं, मान के चलो सोशियोलॉजी का एक सब्जेक्ट आता है, मेन सब्जेक्ट में भी कभी-कभी छांटने पड़ते हैं, तो किसी की सलाह से ना भरें, उसे टीचर से ही पूछें कि सर दो सब्जेक्ट आ रहे हैं, इनमें से कौन सा करना है।
हालाँकि बात यह है कि जो दो सब्जेक्ट आ रहे हैं उनमें से मान के चलो फर्स्ट भरना था, आपने सेकंड भर लिया और पेपर की अंतिम तिथि हो गई है और कॉलेज यूनिवर्सिटी में जाने का टाइम नहीं बचा है, डेट शीट आ गई है, परसों का आपका पेपर है। तो ऐसे में क्या होगा कि सारे बच्चों को तो फर्स्ट पेपर मिलेगा लेकिन आपको फर्स्ट नहीं मिलेगा, आपको सेकंड ही पेपर मिलेगा। ऐसा नहीं होने का आप पढ़ के सेकंड जाओगे और आज आप फर्स्ट जाएगा। जो प्रायोरिटी आप दोगे, जिस भी मॉडल पेपर की दोगे, मिलेगा आपको वही। पूरी क्लास को पहला मिल जाएगा लेकिन आपको सेकंड मिलेगा अगर आप सेकंड चूज करोगे तो। कुल मिला के अगर फर्स्ट वाला कोई ऑप्शन है और फर्स्ट वाला ही आप उस फॉर्म को भर रहे हो सर के कहने से, तो आपके पास सर वो वाला ही मॉडल पेपर आपको बताएंगे या फिर वही सब्जेक्ट बताएंगे जो कि आसपास अवेलेबल होगा ईजिली। और जो कैफ़े वाले होते हैं वो भी सर के कॉन्टैक्ट रखने से ही वो सब चीज़ें बुक्स वगैरह लेके आते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि कौन सी बुक बच्चे खरीद खरीदेंगे और कौन सी नहीं खरीद खरीदेंगे, ठीक है ना। तो हो सकता है इतना बस आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़े कि जब आप मॉडल पेपर लेने जाओ तो वो मार्केट में ना मिले, बाकी आप ऑनलाइन पढ़ोगे तो कोई दिक्कत नहीं है उसकी, ठीक है। अभी लास्ट में हम बस इतना बताना चाहेंगे कि जो फॉर्म जो बच्चे चाह रहे हैं फॉर्म भरना, अब वो भर सकते हैं। फीस का एडजस्टमेंट जैसे होगा उसका एक अलग से सेपरेट नोटिस आ जाएगा, उसके बारे में हम ज़रूर से सूचित आपको कर देंगे। हमने वीडियो नहीं डाली दो दिन के लिए क्योंकि फ़ीस एडजस्टमेंट के बारे में ये जो है हल्ला गुल्ला चल रहा है वहाँ पे यूनिवर्सिटी में, इसका फाइनल कंक्लूजन नहीं निकल के आया, इसलिए वीडियो नहीं डाली। हमने लिख रखा था पाँच तारीख का था, छः तारीख का भी था, हमें नहीं लग रहा लगा था कि इसके बारे में बताएंगे, लेकिन हमने बता दिया। हालांकि अभी कंटिन्यू प्रोसेस में ये है, बाकी एक सेपरेट वीडियो के माध्यम से आपको बता देंगे जब इसका निर्णय आ जाएगा, ठीक है। तो ये update थी। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपका कोई भी सवाल हो परीक्षा फॉर्म से रिलेटेड, हमें मैसेज कर सकते हो हमारे ग्रुप में या फिर पर्सनली, ठीक है ना। अगर आपको वो डिटेल्स सबके साथ Share नहीं करनी तो पर्सनली कर लेना, हम आपकी हेल्प कर देंगे। बाकी कोई भी सवाल हो कमेंट करना, कोशिश करेंगे जितना जल्दी हो सके आपके सवालों के रिप्लाई करने की। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram Group की लिंक है, ज्वाइन कर लेना, क्योंकि जैसे ही छोटी मोटी update आती है तुरंत सबसे पहले आपको वहीं पर सूचित किया जाता है।